डैश एक हिंदू संत थे जो भक्ति आंदोलन और महाराष्ट्र के वारकरी संप्रदाय से जुड़े नहीं थे। आंसर विकल्प चार सही है। समर्थ रामदास एक हिंदू संत थे जो भक्ति आंदोलन और महाराष्ट्र के वारकरी संप्रदाय से जुड़े नहीं थे। बीरबल किसके दरबार में सलाहकार थे? आंसर विकल्प दो सही है। बीरबल या राजा बीरबल मुगल सम्राट अकबर के दरबार में एक हिंदू सलाहकार थे। 1576 में हल्दीघाटी का युद्ध अकबर और डैश के बीच लड़ा गया था। आंसर विकल्प दो सही है। हल्दीघाटी का युद्ध राजस्थान में मेवाड़ के राजपूत शासक राणा प्रताप सिंह और मुगल सम्राट अकबर के सेनापति अंबर के राजा मान सिंह के बीच 1576 ईस्वी में हुआ था। थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? आंसर विकल्प दो सही है। थियोसोफिकल सोसाइटी का आधिकारिक तौर पर गठन 17 नवंबर 1875 को न्यूयॉर्क यूएसए में मैडम एच पी ब्लावात्स्की और कर्नल एच एस ओलकोट द्वारा किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। आंसर विकल्प तीन सही है। 1917 में एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थीं। भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? आंसर विकल्प दो सही है। भारत में अंग्रेजी शिक्षा मैकाले द्वारा 1835 में मैकाले मिनट के नाम से शुरू की गई थी। वहाबी आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? आंसर विकल्प दो सही है। वहाबी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य इस्लाम को शुद्ध करना था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपने अधिवेशन में पहली बार विभाजित हुई। आंसर विकल्प तीन सही है। अठारह में स्थापित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी को कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में मुख्य रूप से चरमपंथी और नरमपंथियों द्वारा दो समूहों वर्ष 1907 में विभाजित किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की?
आंसर विकल्प तीन सही है। अठारह सौ पचासी में व्योमेश चंद्र बनर्जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले सत्र की अध्यक्षता की। किसके वायसराय काल में भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी? आंसर विकल्प दो सही है। 1911 में लॉर्ड हार्डिंग के कार्यकाल के दौरान भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित कर दिया गया था। इंग्लैंड के राजा जॉर्ज पंचम ने 1911 में दिल्ली दरबार में भाग लेने के लिए भारत का दौरा किया था। शाहजहां ने डैश की याद में ताजमहल बनवाया। आंसर विकल्प तीन सही है। ताजमहल को शाहजहां ने 1631 में अपनी पत्नी मुमताज महल की याद में बनवाने के लिए बनवाया था। अंतिम मुगल बादशाह कौन था? आंसर विकल्प चार सही है। बहादुर शाह जफर, जिन्हें बहादुर शाह द्वितीय के नाम से भी जाना जाता है, भारत के अंतिम मुगल सम्राट थे, जिन्होंने अठारह से अठारह सौ सत्तावन तक 20 वर्षों तक शासन किया। अकबर 1556 से 1605 ईस्वी किस वंश का शासक था? आंसर विकल्प तीन सही है। अकबर महान तीसरे मुगल सम्राट थे, जिन्होंने 1556 से 1605 तक शासन किया। कलिंग युद्ध डैश वर्ष में लड़ा गया था। आंसर विकल्प दो सही है। कलिंग युद्ध दो सौ बासठ, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व अशोक के अधीन मौर्य साम्राज्य और पूर्वी तट पर स्थित एक स्वतंत्र सामंती राज्य कलिंग राज्य के बीच लड़ा गया था, जो वर्तमान में आंध्र प्रदेश के उत्तर में ओडिशा राज्य में है। हूणों का प्रथम आक्रमण कब हुआ? आंसर विकल्प दो सही है। प्रथम हूण आक्रमण चार सौ अट्ठावन ईस्वी में कुमारगुप्त प्रथम के शासनकाल में हुआ। कलिंग युद्ध के बाद अशोक ने किस धर्म को अपनाया? आंसर विकल्प दो सही है। कलिंग के साथ घातक युद्ध ने प्रतिशोधी सम्राट अशोक को एक स्थिर और शांतिपूर्ण सम्राट में बदल दिया और वे बौद्ध धर्म का संरक्षक बन गया। राष्ट्रीय कांग्रेस की कार्यकारिणी समिति ने भारत छोड़ो नामक प्रस्ताव स्वीकृत किया था। आंसर विकल्प एक सही है। जुलाई 1942 में वर्धा में कांग्रेस कार्य समिति की बैठक हुई। यहाँ एक लंबा प्रस्ताव पारित किया गया था, जिसमें मांग की गई थी कि भारत में ब्रिटिश शासन तुरंत समाप्त होना चाहिए। वर्धा प्रस्ताव को भारत छोड़ो प्रस्ताव के रूप में भी जाना जाता है। सात अगस्त 1942 को बम्बई में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी में इस प्रस्ताव की पुष्टि की गई थी। यहाँ अगस्त क्रांति मैदान में गांधी के नेतृत्व में एक अहिंसक जनसंघर्ष को मंजूरी दी गई थी।
निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने मुसलमानों के लिए अलग निर्वाचक मंडल सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की शुरुआत की? आंसर विकल्प दो सही है। 1909 के भारतीय परिषद अधिनियम, जिसे मॉर्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है, ने पृथक निर्वाचक मंडल की अवधारणा को स्वीकार करके मुसलमानों के लिए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की एक प्रणाली शुरू की। इसके तहत मुस्लिम सदस्यों को केवल मुस्लिम मतदाताओं द्वारा चुना जाना था। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? आंसर विकल्प तीन सही है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा सबसे पहले हसरत मोहानी द्वारा इस्तेमाल किया गया था। इस प्रसिद्ध नारे ने हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन विशेष रूप से अशफाकुल्ला खान, भगत सिंह और चंद्रशेखर आज़ाद की गतिविधियों को प्रेरित किया। किस वर्ष शिवाजी को छत्रपति के रूप में ताज पहनाया गया था? आंसर विकल्प तीन सही है। मराठा साम्राज्य के संस्थापक शिवाजी को औपचारिक रूप से 6 जून को सोलह में रायगढ़ के छत्रपति के रूप में ताज पहनाया गया था। किस विश्व विरासत स्थल में इल्तुतमिश का मकबरा शामिल है? आंसर विकल्प तीन सही है। दिल्ली सल्तनत के शासक इल्तुतमिश दिल्ली के दूसरे सुल्तान का मकबरा 1235 सीई में निर्मित मेहरौली में कुतुब मीनार परिसर का हिस्सा है। सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? आंसर विकल्प दो सही है। सलीम चिश्ती का मकबरा दरगाह फतेहपुर सीकरी में स्थित है। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा भारत में मुगल वास्तुकला के बेहतरीन उदाहरणों में से एक के रूप में प्रसिद्ध है, जिसे मुगल बादशाह अकबर ने 1580 और 1581 के दौरान बनवाया था। सिंधु घाटी सभ्यता डैश कालीन सभ्यता थी। आंसर विकल्प चार सही है। सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युग की सभ्यता थी। सातवाहन साम्राज्य का संस्थापक कौन था? आंसर विकल्प दो सही है। सीमुक को नानेघाट में एक सातवाहन शिलालेख में राजघरानों की सूची में पहले राजा के रूप में वर्णित किया गया है। सातवाहन शासन की शुरुआत दो सौ इकहत्तर ईसा पूर्व से तीस ईसा पूर्व तक विभिन्न रूप से हुई है। डैश आठवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत के एक दार्शनिक और धर्मशास्त्री थे, जिन्होंने अद्वैत वेदांत के सिद्धांत को समेकित किया। आंसर विकल्प एक सही है। आदि शंकराचार्य आठवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत के एक दार्शनिक और धर्मशास्त्री थे, जिन्होंने अद्वैत वेदांत के सिद्धांत को समेकित किया।
वांडीवाश के युद्ध में अंग्रेजों ने डैश को पराजित किया। आंसर विकल्प दो सही है। वांडीवाश के युद्ध में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पराजित किया। इसे कर्नाटक की तीसरी लड़ाई के रूप में भी जाना जाता है। पलासी का युद्ध डैश में लड़ा गया था। आंसर विकल्प तीन सही है। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को पलासी की लड़ाई कलकत्ता और मुर्शिदाबाद के बीच एक छोटे से गांव और आम के बाग पलासी में लड़ी गई थी, जिसमें रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला की सेना को हरा दिया था। निम्नलिखित में से पहला संगीत से संबंधित था। आंसर विकल्प तीन सही है। सामवेद चार वेदों में से तीसरा है। ऋग्वेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद के साथ प्राचीन कोर हिंदू शास्त्र। सामवेद मंत्रों का वेद है या मंत्रों के ज्ञान का भंडार है। भरत और दस राजाओं की सेना के बीच प्रसिद्ध राजाओं का युद्ध किस नदी के निकट लड़ा गया था? आंसर विकल्प तीन सही है। वेदों से प्राप्त प्राचीन इतिहास के अनुसार दस राजाओं की लड़ाई रावी नदी के पास लड़ी गई थी, जिसे इरावती या परुष्णी के नाम से भी जाना जाता है। भारत की संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। आंसर विकल्प तीन सही है। भारत की संविधान सभा की प्रारूप समिति ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर को अध्यक्ष नियुक्त किया। 1918 में महात्मा गांधी ने डैश के खेड़ा जिले के किसानों के समर्थन के लिए एक सत्याग्रह का आयोजन किया। आंसर विकल्प तीन सही है। 1918 का खेड़ा सत्याग्रह गुजरात के खेड़ा जिले में चंपारण सत्याग्रह के बाद ये दूसरा सत्याग्रह आंदोलन था। गांधी जी ने खेड़ा जिले के किसानों के समर्थन के लिए इस आंदोलन का आयोजन किया। फसल की विफलता और प्लेग महामारी के कारण खेड़ा के किसान अंग्रेजों के उच्च करों का भुगतान करने में सक्षम नहीं हो सके। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? आंसर विकल्प दो सही है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय पूर्व में सेंट्रल हिंदू कॉलेज वाराणसी, उत्तर प्रदेश में स्थित एक सार्वजनिक केंद्रीय विश्वविद्यालय है। 1916 में पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा स्थापित कैंपस में रहने वाले 12,000 से अधिक छात्रों के साथ ये एशिया में सबसे बड़े आवासीय विश्वविद्यालय के खिताब का दावा करता है।
निम्नलिखित में से एक गदर पार्टी से संबद्ध नहीं था। आंसर विकल्प दो सही है। गदर पार्टी की स्थापना सोहन सिंह भकना और लाला हरदयाल ने की थी। मोहम्मद बरकतुल्ला 1913 में सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी के संस्थापकों में से एक थे। भारतीय सिविल सेवा की शुरुआत किस गवर्नर जनरल वायसराय के काल में हुई थी? आंसर विकल्प चार सही है। लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासन के दौरान भारतीय सिविल सेवा आईसीएस की शुरुआत की गई थी। 19वीं शताब्दी के भाग के लिए भारतीय सिविल सेवा आईसीएस को आधिकारिक तौर पर इंपीरियल सिविल सर्विस के रूप में जाना जाता है। 1870 में भारतीय सुधार संघ के संस्थापक कौन थे? आंसर विकल्प दो सही है। भारतीय सुधार संघ का गठन 29 अक्टूबर 1870 को केशव चंद्र सेन के अध्यक्ष के रूप में किया गया था। इसने ब्रह्मा समाज के धर्मनिरपेक्ष पक्ष का प्रतिनिधित्व किया और इसमें ऐसे कई लोग शामिल थे जो ब्रह्मा समाज से संबंधित नहीं थे। इसका उद्देश्य ग्रेट ब्रिटेन की अपनी यात्रा के दौरान सेन के कुछ विचारों को व्यवहार में लाना था। कर्म कांडों से संबंधित वेद को डैश के रूप में जाना जाता है। आंसर विकल्प दो सही है। जिस वेद में कर्मकांडों का वर्णन है उसे यजुर्वेद कहते हैं। ऋग्वेद भजनों का संग्रह है। चोल काल में बना बृहदेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? आंसर विकल्प तीन सही है। बृहदेश्वर मंदिर, जिसे वास्तव में राजा राजेश्वरम या पेरुवुदैयार कोविल कहा जाता है, भारत के तमिलनाडु के तंजावुर में स्थित शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है। चोल शिलालेखों में उल्लिखित भूमि की श्रेणियों के अनुसार डैश को गैर ब्राह्मण कृषक स्वामियों की भूमि के रूप में जाना जाता था। आंसर विकल्प एक सही है। चोल शिलालेखों में उल्लिखित भूमि की विभिन्न श्रेणियों के अनुसार वेलन वगई गैर ब्राह्मण किसानों के मालिकों की भूमि है। काकतीय वंश की किस रानी ने आधुनिक आंध्र प्रदेश के वारंगल पर शासन किया था? आंसर विकल्प एक सही है। रुद्रमा देवी बारह से अपनी मृत्यु तक दक्कन के पठार आधुनिक आंध्र प्रदेश में काकतीय वंश की एक महारानी थी। संभवतः उन्होंने अपने पिता गणपति देव के साथ संयुक्त रूप से बारह सौ इकसठ बासठ तक काकतीय राज्य पर अपना शासन शुरू किया। उसने बारह में पूर्ण संप्रभुता ग्रहण की।
चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? आंसर विकल्प दो सही है। विजय स्तंभ भारत के राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में चित्तौड़गढ़ किले के भीतर एक स्थित एक भव्य विजय स्मारक है। टॉवर का निर्माण मेवाड़ के राजा राणा कुंभा ने 1448 में महमूद खिलजी के नेतृत्व वाली मालवा और गुजरात की संयुक्त सेनाओं पर अपनी जीत के उपलक्ष्य में किया था। किस सिख गुरु ने खालसा की शुरुआत की? आंसर विकल्प दो सही है। खालसा परंपरा की शुरुआत 1699 में सिख धर्म के अंतिम जीवित गुरु गुरु गोविंद सिंह जी ने की थी। इसका गठन सिख धर्म के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना थी। खालसा की स्थापना सिखों द्वारा वैशाखी सिख नववर्ष के त्यौहार के दौरान मनाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन सिख गुरु हरकृष्ण के उत्तराधिकारी थे? आंसर विकल्प दो सही है। गुरु हरकृष्ण सिख धर्म के दस गुरुओं में से आठवें थे। गुरु हरकृष्ण का गुरु के रूप में सबसे छोटा कार्यकाल था, जो केवल दो वर्ष पाँच महीने और चौबीस दिनों तक चला। गुरु तेग बहादुर सिख गुरु हरकृष्ण के उत्तराधिकारी थे। डीडा शीर्षक वाली रानी ने 980 से 1003 के बीच भारत के किस हिस्से पर शासन किया? आंसर विकल्प दो सही है। रानी दिद्दा नौ सौ अट्ठावन सीई से 1003 सीई तक कश्मीर की शासक थी। पहले अपने बेटे और विभिन्न पोतों के लिए एक रीजेंट के रूप में और 980 से एकमात्र शासक और सम्राट के रूप में। बम्बई में सेवा सदन के संस्थापक कौन थे? आंसर विकल्प दो सही है। 1908 में पारसी समाज सुधारक बहराम जी एम मालाबारी और दयाराम गिदुमल महिलाओं के लिए घर बनाने और भारतीय महिलाओं को नर्स बनने के लिए प्रशिक्षित करने का विचार लेकर आए। इसके बाद वे सोसाइटी शुरू करने के लिए उनके मार्गदर्शन और सहायता के लिए रमाबाई की ओर मुड़े और इस प्रकार सेवा सदन बॉम्बे अस्तित्व में आया। सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखी गई? आंसर विकल्प तीन सही है। सत्यार्थ प्रकाश एक प्रसिद्ध धार्मिक और समाज सुधारक और आर्य समाज के संस्थापक महर्षि दयानंद सरस्वती द्वारा मूल रूप से हिंदी में लिखी गई 1875 की पुस्तक है।
अलीगढ़ के मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? आंसर विकल्प चार सही है। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना 1875 में सर सैयद अहमद खान ने की थी। गुलामगिरी नामक पुस्तक किसने लिखी? आंसर विकल्प तीन सही है। गुलामगिरी को ज्योतिबा फुले ने लिखा है। पल्लव राजा जिसने विचित्र चित्त या जिज्ञासु मन की उपाधि धारण की थी। आंसर विकल्प एक सही है। महेंद्र वर्मन एक एक पल्लव वन राजा ने विचित्र चित्त की उपाधि धारण की। वे एक पल्लव राजा थे जिसने सातवीं शताब्दी की शुरुआत में भारत के वर्तमान तमिलनाडु के उत्तरी क्षेत्रों पर शासन किया था। कोप्पम का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? आंसर विकल्प दो सही है। कोप्पम की लड़ाई पश्चिमी चालुक्यों और चोलों के बीच लड़ी गई थी। कहा जाता है कि पहला तमिल संगम किसके द्वारा स्थापित किया गया था? आंसर विकल्प चार सही है। पहला तमिल संगम मदुरै के दक्षिण में पांड्य राजा मेकर्थी के संरक्षण में आयोजित किया गया था। अगस्त प्रथम संगम के अध्यक्ष थे।